पिछले सत्तर साल में दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में टोटल दस हजार बेड्स हैं। टोटल दस हजार बेड्स की कैपेसिटी पिछले सत्तर साल में क्रिएट की गई। इस साल ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन जारी है और इस साल के अंत तक, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के अंत तक तीन हजार बेड्स और बन के तैयार हो जाएंगे। थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा कैपेसिटी। जो काम सत्तर साल में हुआ उसका तीस परसेंट काम तीन साल के अंदर हो गया और उसके अगले साल ढाई हजार बेड्स और बन के तैयार हो जाएंगे। तो एक तरह से चार साल के अंदर fifty percent, more than fifty percent increase in capacity of beds. Delhi सरकार के सारे हॉस्पिटल्स में, सारे पॉलीक्लिनिक्स में, सारे मोहल्ला क्लिनिक्स में सारी दवाइयां फ्री, सारे टेस्ट फ्री, सारा इलाज फ्री। भारत में यह पहली बार हो रहा है।
अठारह उन्नीस परसेंट बजट हमारा स्वास्थ्य में जाता है, हेल्थ सेक्टर में जाता है। इतना बजट हम लोगों ने हेल्थ और शिक्षा में खर्च किया है। तो हम लोग सारे बैठे और कई एक्सपर्ट्स के साथ बैठे और हम लोगों ने पूरा हेल्थ सेक्टर डिजाइन किया कि कैसा होना चाहिए। अभी दिल्ली में क्या है, बहुत बड़े-बड़े अस्पताल हैं और कुछ डिस्पेंसरियां, सारी डिस्पेंसरियों की हालत बहुत बुरी थी दिल्ली के अंदर जब हमारी सरकार बनी। आपको अगर खांसी जुकाम भी हो जाए तो आप सीधे ऑल इंडिया मेडिकल में भागते हो, सफदरजंग हॉस्पिटल में भागते हो। तो हमने सबसे पहले ये डिसाइड किया कि दिल्ली के अंदर खूब सारी अच्छी डिस्पेंसरियां बनाने की जरूरत है। तो हमने थ्री टीयर सिस्टम डिजाइन किया। सबसे लोएस्ट टीयर है मोहल्ला क्लिनिक, आम आदमी क्लिनिक। आपके नेक्स्ट डोर, आपकी गली में, आपके मोहल्ले में एक क्लिनिक होना चाहिए ताकि कोई भी छोटी मोटी बीमारी हुई, खांसी हो गई, जुकाम हो गया, बुखार हो गया, आपको बड़े अस्पताल में जाने की जरूरत ना पड़े, आप सीधे अपने मोहल्ला क्लिनिक में जाओ। हमने पहला मोहल्ला क्लिनिक बनाया पीरागढ़ी की एक झुग्गी बस्ती में। एयर कंडीशन्ड क्लिनिक था, एक डॉक्टर बैठती थी, उसमें दो सौ बारह किस्म के टेस्ट होते हैं और एक दो टेस्ट तो ऐसे हैं जो एक हजार रुपए से भी ज्यादा के हैं, बड़े महंगे महंगे टेस्ट होते हैं। दो सौ बारह किस्म के टेस्ट, सारे टेस्ट फ्री, डॉक्टर फ्री और सारी दवाइयां फ्री।